करे ? है हई फ्रेंड पिसली वीडियो में हमने देखा था कि किए हम्ड डिज्गृ से रिजी में कैसे कर सकते हैं तो इस ने थńsk्षट आ जाने के लिए दो किया थे इसके लिए हम आगे की वीडियो में कैसे की आ हो यहां पर है कि हम जितना डिईघरी का में जितना डिग्री है हमारा उसको हम पाई गर व compromise करते हैं तो हमारा रिज जाता है इसमें हमें क्या करना है हमें 180 by pi से multiply करना जो radian हमें दिया होगा उसे 180 by pi से multiply करना इससे हमें क्या मिलेगा हमारा result मिलेगा for example हमें अगर pi यह pi radian form में है हमें अगर इसका value निकालना है तो हम करते हैं pi into 180 degree by again pi and the value is pi pi cancel value is 180 degree तो आपको यह भी समझ में आ गया होगा आई होप आपको मैं next दिखाता हूँ pi by 3 कहा हमें यह radian form में है यह भी एक radian form में है इसे हमें एक degree में convert करना तो degree में find करने के लिए हम as usual जैसे मैंने आपको बता है multiply 180 by pi करेंगे तो लिखते हैं पहले pi by 3 180 180 degree by pi then again pi by cancel the value is 60 चलिए हम next करते है next में हमें करना है 2 pi by 5 चलिए यह थोड़ा सा देखके तो तफ लग रहा होगा इसे भी हम एजिली कर लेंगे 2 pi by 5 2 pi by 5 के लिए हम normally रिखेंगे 2 pi by 5 into 180 degree by pi okay pi by cancel 36 is equal to answer is 72 degree ठीक है यह एक form हो गया अब मैं आपको एक और नहा तरीका बताने जा रहा हूँ जिसकी use से आप कर सकता है जैसे कि 3 by 4 pi अगर इस form में रेडियन में दिया है तो आपको कैसे find करना है तो आप लिखेंगे 3 by 4 into क्योंकि यहाँ पर हमें pi दिया हुआ है इसलिए हम लोगों को multiply 180 by pi से करने की ज़रूरत नहीं है हम लोग इसको normally क्या लिख देंगे 180 degree जब हम ऐसा लिख दे रहे है तो इसको आप divide कीजे 45 बार में जाएगा is equal to 135 अगे आप आपीस समझ में आ गया होगा 5 by 6 pi कम लोग करते हैं 5 6 5 by 6 को 6 लिख दे रहे हैं pi का जो value हो 180 हम लिख दे रहे है यह जो इस वन इस 30 the answer is 1450 degree अब अगर direct radian में दिया हो 2 red करके लिखा हो तो आप कैसे के जगा 2 into 180 degree डीजा नहीं 2 pi is equal to 360 degree by pi ओके and the next one is 10 red अगर हमें दिया हुआ है तो हम लोग को करना है 10 into 180 by pi is equal to हम नॉर्मली कर दिजिए 180 का इतना आएगा by pi this one is the answer thanks for watching I hope आपको यह वीडियो समझ में आ गया हो आप देख लिए अगर आपको समझ में नहीं आगा हो तो प्लीज कमेंट सेक्सें हूँ जलू से जलू मुझे पूछे radians to degree में कैसे conversion होता है